इस पूरे घटनाक्रम का मुख्य अभियुक्त था सुरेश बिश्नोई। इस बस में कुछ अभ्यर्थी और उसके साथ 7 एक्सपर्ट सवार थे। इस पूरे मामले से जो एक कहावत चरितार्थ होती है वो यही है कि जब बाढ़ ही खेत को खाए तो आखिर खेत क्या करे। इस तरह की घटनाएं दिन रात मेहनत करने वाले कई अभ्यर्थियों के लिए कुठाराघात होती है।
हर राज्य में पर राजस्थान वो राज्य है जो कल पेपर लीक को पकड़ लिया। राजस्थान जो जेलों में बंद कर रहा है पेपर लीक करने वालों को। एकमात्र राजस्थान राज्य जहाँ लोग जेल में सड़ रहे हैं।
होती है। मुझे लगता है कि 4 साल में अशोक गहलोत की सरकार वीक है और इसलिए Paper Leak है। और ये इतना बड़ा पाप हो गया कि गंगा में 100 डुबकियां लगाएंगे तो भी ये पाप धुल नहीं पाएंगे।
नमस्कार दोस्तों, कहानी की शुरुआत होती है 24 दिसंबर 2022 से। इस दिन आरपीएससी के द्वारा सेकंड ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा का पेपर आयोजित किया जाना था, जो कि 9 से 11 बजे तक विभिन्न सेंटर्स पर हो रहा था। इसी दौरान पुलिस को पता चलता है कि एक चलती हुई बस में नकल कराई जा रही है और इसी क्रम में पुलिस के द्वारा 50 से भी ज्यादा अभियुक्तों को गिरफ्तार किया जाता है। पूर्व में मिली सूचना के आधार पर पुलिस ने गोगुंदा पिंडवाड़ा हाईवे पर नाकाबंदी की थी और इस नाकाबंदी में जालोर से आ रही एक बस को रोका गया। इस बस में कुछ अभ्यर्थी और उसके साथ 7 एक्सपर्ट सवार थे। ये सभी मिलकर के एक पेपर को सॉल्व करने का प्रयास कर रहे थे ताकि परीक्षा में बैठने से पहले ही नकल पूरी की जा सके। इस बस को एक जगह से दूसरी जगह पर घुमाया जा रहा था ताकि पकड़ में आने से बचा जा सके।
हमें मुखबिर से सूचना मिली थी कि जो एग्ज़ाम चल रहा है उसमें कुछ लोगों को बस के थ्रू ले जाया जाकर उनको एग्ज़ाम सॉल्व करवाया जाकर और उनको हेल्प की दी जा रही है। तो इस सूचना को डेवलप किया गया और लगातार पीछा करके इन लोगों को बेकरे के पास पकड़ा गया है। इसमें भी 40 से ज़्यादा लोग, जिसमें कैंडिडेट्स, मेजॉरिटी कैंडिडेट्स हैं जो जालौर को बिलोंग करते हैं, और कुछ लोग ऐसे हैं जो उनको पेपर सॉल्व करवाने में मदद कर रहे हैं, तो उनको पकड़ा गया है अभी।
इस पूरे घटनाक्रम का मुख्य अभियुक्त था सुरेश बिश्नोई, जिसने अपने मित्र पूराराम साहू की बस को किराए पर लेकर के इस घटना को अंजाम दिया था। उसने उन अभ्यर्थियों को 5 से लेकर 10 लाख रुपए में पेपर बेचे थे और उनको सॉल्व करवा करके सेंटर पर पहुंचने का जिम्मा उठाया था। इस परीक्षा को पेपर को लीक करने में अब तक 5 मास्टरमाइंड सामने आ चुके हैं, तो उन पर हम एक एक करके चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सुरेश बिश्नोई की, जो जालोर के हेमागुड़ा गांव का रहने वाला है और वहीं के एक उच्च प्राथमिक स्कूल में प्रिंसिपल के पद पर कार्यरत है। पुलिस का कहना है कि बिश्नोई ही बस को हैंडल कर रहा था और उसको एस्कॉर्ट करने में मदद कर रहा था। बिश्नोई को यह पेपर उसके जीजा सुरेश ढाका ने उपलब्ध कराया था। सुरेश ढाका जयपुर में एक नामी कोचिंग का संचालक था और उसने यह सारा कार्य भूपेंद्र सारण के साथ मिलकर किया था, जो कि पहले भी 2011 में पेपर आउट करने के चक्कर में गिरफ्तार हो चुका था। मास्टरमाइंड सुरेश ढाका की पहुंच सरकार के बड़े बड़े मंत्रियों तक थी और फेसबुक पर भी उसकी लाखों की संख्या में फैन फॉलोइंग थी। भूपेंद्र सारण भी सांचौर का रहने वाला था और रेलवे का एक निलंबित कर्मचारी है।
उसका भाई पाली में तेल चोरी के मामले में निलंबित हो चुका था और वो भी एसआई के पद पर था। करणी विहार थाना पुलिस ने भूपेंद्र की पत्नी, उसकी प्रेमिका और उसकी भाई की पत्नी को इस मामले में गिरफ्तार किया था। पुलिस की सर्च कार्रवाई में भूपेंद्र सारण के ठिकानों से कई नामी यूनिवर्सिटियों की फर्जी डिग्रियां और अंक तालिकाएं प्राप्त हुई है, जो उसकी इस तरह की संदिग्ध भूमिका को भी दर्शाता है। जब 10 दिनों तक जांच करने के बावजूद कोई भी अभियुक्त पकड़ में नहीं आया तो इसके बाद 4 जनवरी 2023 को डीजीपी उमेश मिश्रा के द्वारा जो है इन दोनों ही पर 25-25 हजार रुपए का इनाम घोषित किया गया। हालांकि इसके बाद भी कोई फल नहीं मिला और फिर सरकार ने इन पर आर्थिक एक्शन लेने का फैसला किया। 9 जनवरी 2023 को जेडीए ने कार्रवाई करते हुए जयपुर के गुजर की थड़ी पर स्थित अवैध कोचिंग सेंटर पर बुलडोजर चलाया और उस बिल्डिंग को ढहा दिया। इसके बाद बारी आती है भूपेंद्र सारण की। भूपेंद्र सारण के करणी विहार क्षेत्र में स्थित मकान को भी जो है जेडीए के द्वारा 13 जनवरी को तोड़ दिया गया। आगे चल करके जनवरी माह में ही सुरेश बिश्नोई और बाकी अभियुक्तों को जमानत मिल गई। हालांकि सुरेश बिश्नोई को बाद में एक अन्य मामले में फिर से गिरफ्तार कर लिया गया। इस दौरान कई संगठनों और छात्रों के द्वारा लगातार विरोध प्रदर्शन किए जा रहे थे और ये मांग की जा रही थी कि 21 से लेकर 23 तारीख तक होने वाले सभी पेपर्स को रद्द किया जाए, क्योंकि यहां पर केवल एक पेपर आउट नहीं हुआ बल्कि अनेक पेपर आउट हुए थे। पुलिस अपनी जांच में लगी हुई थी और इसी के बाद 23 फरवरी 2023 को लगभग 1.5 महीने बाद में बेंगलुरु के एयरपोर्ट से भूपेंद्र सारण को गिरफ्तार किया गया। हालांकि सुरेश ढाका अभी भी फरार चल रहा था। भूपेंद्र सारण को रिमांड में लेने के बाद एक के बाद एक नई परतों का खुलासा होना शुरू हुआ और इसके बाद मार्च में एक और अभियुक्त का नाम आया और वो था शेर सिंह मीणा। शेर सिंह मीणा वह आदमी था जिसने सुरेश ढाका और भूपेंद्र सारण को पेपर की सप्लाई की थी। अब जो खुलासा होने वाला था वो काफी गहमा गहमी पैदा करने वाला था, क्योंकि शेर सिंह मीणा ने जब जानकारियां दी तो पता चला कि इस पूरे मामले में आरपीएससी के अंदर से किसी सदस्य की भूमिका थी। इसी इनपुट के आधार पर 18 अप्रैल 2023 को पुलिस ने सबसे बड़ी कार्रवाई करते हुए अजमेर से आरपीएससी के मेंबर अर्थात सदस्य बाबूलाल कटारा, उसके ड्राइवर और उसके भांजे को गिरफ्तार कर लिया। दरअसल इस पूरी परीक्षा के दौरान पेपर सेट करने की जिम्मेदारी इन्हीं आरपीएससी सदस्य को मिली थी और इन्होंने अपने ही स्तर पर सबसे पहले 60 लाख रुपए में यह पेपर शेर सिंह मीणा को बेच दिया था। शेर सिंह मीणा ने इसके बाद ये पेपर भूपेंद्र ढाका और भूपेंद्र सारण और सुरेश ढाका को बेचा, जबकि फिर ये पेपर सुरेश बिश्नोई तक पहुंचा। बाबूलाल कटारा के बाद उनके बेटे दीपेश कटारा और उनके मित्र गौतम कटारा को भी यहां पर इस मामले में गिरफ्तार किया गया। आरपीएससी ने तुरंत कार्रवाई करते हुए बाबूलाल कटारा को निलंबित कर दिया और सभी अभियुक्तों को जेल में भेज दिया। ये सभी वर्तमान में पुलिस के रिमांड पर हैं और इन पर उदयपुर में मुकदमा जारी है। चूंकि बाबूलाल कटारा एक आरपीएससी के मेंबर हैं, अतः उन पर कार्रवाई करने के लिए राष्ट्रपति की सहमति आवश्यक है। दरअसल संविधान के अनुच्छेद 317 के अनुसार इस पूरे मामले में एक्शन लेने का पूरा का पूरा अधिकार केवल राष्ट्रपति को है और वे ऐसा उच्चतम न्यायालय के प्रतिवेदन पर करने वाले हैं।
अभी फाइल उनके पास गई हुई है और उन पर क्या एक्शन होना है ये अभी तक पेंडिंग है। बाबूलाल कटारा के आरपीएससी मेंबर बनने की कहानी भी बड़ी दिलचस्प है। उन्हें अगस्त 2020 में आरपीएससी का मेंबर बनाया गया था और ये पूरा का पूरा एक आंदोलन के बाद में हुआ था। दरअसल 2020 में डूंगरपुर बांसवाड़ा क्षेत्र में शिक्षक भर्ती 2018 के विरोध में एक आंदोलन किया गया था, जिसमें यह मांग की गई थी कि जनरल कैटेगरी के 1167 पदों पर अनुसूचित जाति के सदस्यों को नियुक्ति दी जाए। बाद में इस पूरे मामले में 2 लोगों की मृत्यु हो गई थी और फिर उठने वाले विरोध को दबाने के लिए राजनीतिक रूप से बाबूलाल कटारा को आरपीएससी के मेंबर के रूप में नियुक्ति दी गई थी। बाबूलाल कटारा ने आरपीएससी मेंबर बनने के साथ ही ये कहा था कि वह ऐसा काम करेगा कि पूरा वागड़ उसे याद रखेगा। खैर, उसने काम ऐसा किया है जिससे पूरा वागड़ ही नहीं बल्कि पूरा राजस्थान ही याद रखने वाला है। इस तरह की घटनाएं दिन रात मेहनत करने वाले कई अभ्यर्थियों के लिए कुठाराघात होती है और कई अभ्यर्थियों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ता है। राजस्थान में यह पहली बार नहीं था जब कोई पेपर आउट हुआ है, बल्कि पिछले 1.5 सालों में ऐसी घटनाएं कई बार हो चुकी है। चाहे वो आपके कांस्टेबल का पेपर हो, वो वनरक्षक भर्ती परीक्षा हो, वो मेडिकल ऑफिसर परीक्षा हो, या फिर वो आरएएस के इंटरव्यू संबंधित घोटाले हो, हर जगह हम इस तरह की भूमिकाओं को देखते हैं। इस पूरे मामले से जो एक कहावत चरितार्थ होती है वो यही है कि जब बाढ़ ही खेत को खाए तो आखिर खेत क्या करे। ऐसे में आवश्यक है कि सरकार के द्वारा कुछ कड़े नियम कानून इसमें बनाए जाएं और इन पर उचित एक्शन लिया जाए ताकि ऐसी घटनाओं को रोका जा सके। आरपीएससी के द्वारा अभ्यर्थियों पर लगातार सख्ती बढ़ाई जा रही है, लेकिन आंतरिक रूप से जिस तरह से पेपर आउट होते हैं उन पर अभी तक कोई ठोस कार्रवाई नहीं की गई है। हमारे पास यूपीएससी का उदाहरण उपलब्ध है, जहां पर हर परीक्षा को शांतिपूर्वक आयोजित कराया जाता है और समयबद्ध तरीके से किसी तरह के बिना पेपर आउट हुए परीक्षाएं संपन्न कराई जाती है। क्या आरपीएससी वहां से सीख नहीं ले सकती है? खैर, ये विचार राजनीतिक रूप से विचारणीय है, तो इस पर सोचना चाहिए, इस पर प्रयास किया जाना चाहिए और अमल करते हुए आरपीएससी को एक मजबूत संवैधानिक संस्था के रूप में विकसित करने की आवश्यकता है। चलिए, इस मुद्दे पर हमारी चर्चा आपको कैसी लगी आप अपने कमेंट्स के माध्यम से बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और बने रहें इसी तरह। धन्यवाद।